Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore, welcome in GATE Wallah platform. आप में से काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो gate 2025 को अटेम्प्ट करने वाले होंगे और कई सारे स्टूडेंट्स के माइंड में ये सवाल रहता है कि क्या सर ये वर्थ है gate 2025 को हम अटेम्प्ट करें। तो गाइस मैं आपको आज इस वीडियो में सारे के सारे अनटोल्ड सीक्रेट बताने वाला हूँ। बहुत सारे ऐसे बेनिफिट्स जो gate के आपको पता ही नहीं होंगे, वो सारे बेनिफिट्स को हम एक्सप्लोर करेंगे। और गाइस आज ये आपको श्योरिटी हो जाएगी कि gate का एग्जामिनेशन जो है इंजीनियर इंजीनियरिंग करने के बाद सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट एग्जाम जो उनके लिए होता है वो gate का एग्जाम है, because ये एक गेटवे होता है कई सारी अपॉर्चुनिटीज़ को ओपन करने का। तो गाइस आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको सारे आइडियाज़ देने वाला हूँ, सारे इसके रिलेटेड जो अनटोल्ड सीक्रेट है वो आपको पता लगने वाले हैं। और gate 2025 आप लास्ट में खुद बताएंगे कि वर्थ है या नहीं है। जब ये सारे बेनिफिट्स आप जानेंगे आप अपने आप समझदार बन जाएंगे कि हाँ सर डेफिनेटली gate का एग्जाम जो है वो मेरे लिए लिखना वर्थ है। तो गाइज यहाँ पर अगर हम देखें बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो gate के एग्जामिनेशन से आपको ऑलरेडी पता होगी, लेकिन कई ऐसे फील्ड भी हम एक्सप्लोर करेंगे जो कई बच्चों को पता नहीं होंगे। तो अगर हम gate के एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद अगर हम सबसे पहले अगर हम देखें तो gate से आपको जॉब जो है वो मिलते हैं बहुत सारे पीएसयूज में और अदर अदर ऑर्गेनाइजेशन में। तो अगर आप पी इनके बारे में देखें तो गाइज आप सबको पता है कि gate स्कोर के बेसिस पे कई सारे पीएसयू जो है हर साल अपनी रिक्रूटमेंट करती है। जैसे कि अगर आप देखोगे ONGC, IOCL, NTPC, CIL, NPCIL, NLCIL, GAIL, CPCL, बहुत सारे पीएसयूज के नाम मैंने यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। ये केवल आपको मैंने एग्जाम्पल दिए हैं, इनके अलावा भी बहुत सारे पीएसयू हर साल अगर आप देखोगे रिक्रूटमेंट अपने करते आ रहे हैं। तो gate जो है वो आपको एक वे देता है जॉब पाने का, जिसमें आप लगभग अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट कुछ पीएसयूज को छोड़कर 56,100 से आपका सैलरी स्लैब स्टार्ट होता है और उसमें अदर अलाउंसेज और बाकी सारे बहुत सारे गवर्नमेंट के बेनिफिट्स भी होते हैं। तो डायरेक्टली आपके पास गेटवे होता है पीएसयूज को ज्वाइन करने का। इसके अलावा अगर आप देखो गाइस तो बहुत सारे ऐसे रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो gate के स्कोर के कार्ड के बेसिस पे सिलेक्शन करते हैं। जैसे अगर आप डीआरडीओ में जाके साइंटिस्ट बनना चाहते हो तो उस केस में gate जो है आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है जिसमें आप डीआरडीओ में साइंटिस्ट बन सकते हैं gate स्कोर का यूटिलाइजेशन करके। इसके अलावा अगर आप देखोगे इसरो ने भी एक बार अगर आप देखोगे इस साल जो लास्ट ईयर 2023 के जनवरी में उन्होंने रिक्रूटमेंट करी थी gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे, लास्ट टू ईयर के gate स्कोर कार्ड के बेसिस पर उन्होंने रिक्रूटमेंट करी थी। इसके अलावा अगर आप देखोगे इसरो अपना सेपरेट रिटर्न एग्जाम भी कंडक्ट करवाता है, तो अगर आपने gate की प्रिपरेशन कर रखी है तो ये एग्जाम आपका ईजिली निकल सकता है। इसके अलावा बीआरसी जो है वो अपना सेपरेट रिटर्न टेस्ट भी करवाता है और gate स्कोर कार्ड के बेसिस पर भी सिलेक्ट करता है। तो दोनों में से कोई भी तरीके से आप जा सकते हो, दोनों तरीकों से भी आप वहाँ पे चूज कर सकते हो। इसके अलावा बीआईएस में भी साइंटिस्ट की पोस्ट निकलती रहती है, तो अगर आप साइंटिस्ट बनना चाहते हो कंट्री में और ग्रुप ए की जॉब करना चाहते हो तो gate के द्वारा इन रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन में अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट एवरी ईयर जो है रिक्रूटमेंट होती है, तो आप इनको भी ज्वाइन कर सकते हो। गाइज मैं आपसे कमेंट सेक्शन में ये जानना भी चाहूँगा कि gate से आप क्या करना चाहते हो, आप gate से पीएसयू ज्वाइन करना चाहते हो या आईआईटीज में मास्टर्स करना चाहते हो। जो भी मैं ऑप्शंस बता रहा हूँ वो आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि सर मेरा जो एम है वो मेनली जो फर्स्ट प्रियोरिटी है वो मेरी ये है और बाकी फिर जो दूसरे ऑप्शन है डेफिनेटली मैं उनको भी चूज कर सकता हूँ, लेकिन मेरी फर्स्ट प्रियोरिटी कौन सी है तो वो आप कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पर अगर हम देखें गाइस तो आप सबको पता होगा कि gate के एग्जामिनेशंस के अगर आप क्लियर करते हैं तो आप MTech, MS, PhD, post doctoral जो है ये अपॉर्चुनिटी जो हायर एजुकेशन के लिए होती है, रेगुलर और सेल्फ स्पॉन्सर्ड, इन सब में आप ज्वाइन कर सकते हैं। आईआईटीज़ में आप ज्वाइन कर सकते हैं, एनआईटीज़ में ज्वाइन कर सकते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज में ज्वाइन कर सकते हैं, इवन जो रेप्यूटेड प्राइवेट कॉलेज है वहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको स्टाइपेंड मिलेगा। gate क्वालिफाई करने का मतलब ये होता है कि आपको जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर अगर आप देखोगे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो है उसके द्वारा आपको 12,400 का स्टाइपेंड मिलेगा अगर आप हायर एजुकेशन मास्टर्स ज्वाइन करते हैं, चाहे अगर आप gate क्वालिफाई है किसी भी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट्स में। डिफरेंस ये होता है अगर आप आईआईटीज़ में ज्वाइन करते हैं तो फीस वगैरह आपकी कम होती है, बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास होती है। ऐसे एनआईटीज़ में आपकी अपॉर्चुनिटीज़ थोड़ी सी कम होती है, फीस थोड़ी सी बढ़ जाती है, और ऐसे ही प्राइवेट वगैरह में जाएंगे तो फीस थोड़ी ज़्यादा होती है, अपॉर्चुनिटीज़ भी वहाँ पर भी अवेलेबल होती है। तो इस तरीके से आपका सिस्टम चलता है। आईआईएम का जो है वो कई बच्चों को पता नहीं होगा, लेकिन मैंने आपको इतने सारे इस बार आईआईएम के जो एडमिशन पोर्टल है आप लोगों के लिए कवर के करके दिए हैं। आईआईएम के अंदर भी पोस्ट डॉक्टरल प्रोग्राम है, उनको आप ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारे पोस्ट डॉक्टरल प्रोग्राम जो है वो आईआईएम आपको प्रोवाइड करता है। अगर आप gate क्वालिफाई हो तो वहां पर आप जा सकते हो। आप सबको पता है कि आईआईएम में केट के स्कोर कार्ड के बेसिस पे वो एमबीए के कोर्सेज वगैरह में एडमिशन लेते हैं, लेकिन आपके पास पोस्ट डॉक्टरल करने का मौका होता है आईआईएम में gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे भी। और उसके 2024 में जितने भी पोर्टल आए थे मैंने सारे आपको कवर करके बताए थे। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको लगता है कि मुझे मैनेजरियल फील्ड में जाना है तो डेफिनेटली आप आईआईएम में भी जा सकते हो gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे। अगर आप देखो गाइस, आप पर्टिकुलरली ज्वाइन करते हो कोई भी हायर एजुकेशन के लिए, तो अगर आप एमटेक के प्रोग्राम या एमएसआर के प्रोग्राम ये सब आप ज्वाइन करते हो तो आपको 12,400, 13,400 के आसपास आपको यहाँ पर स्टाइपेंड मिलता है। तो आप इस स्टाइपेंड से अपनी सारी की सारी जो फीस है वो निकाल सकते हो, क्योंकि ऑलमोस्ट अगर आप सिक्स मंथ का स्टाइपेंड देखेंगे तो 72,000 के आसपास अगर आप देखोगे आपका स्टाइपेंड बन जाता है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपकी फीस जो है वो हॉस्टल फीस है वो ऑलमोस्ट इस फीस से मैनेज हो जाती है। तो ये भी आपके पास अच्छा ऑप्शन होता है। इसके अलावा भी अगर आप देखेंगे guys stipend for PhD students, कई सारे बच्चे ऐसे होंगे जो पीएचडी के बारे में अवेयर नहीं होंगे। मैं आपको बता दूं गाइस, कई सारे जो रेप्यूटेड आईआईटीज़ है वहां पर अगर आप जाके पीएचडी करते हो, आजकल पीएचडी का काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट हो रहा है। अगर आपने देखा होगा बहुत सारी वैकेंसीज पीएचडी के बच्चों के लिए भी निकलती है। इवन आप प्रोजेक्ट असिस्टेंट भी बन जाते हैं पीएचडी में जाकर तो डेफिनेटली एक लाख के आसपास आपका सैलरी होता है। तो कम से कम अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ पीएचडी के स्टूडेंट्स के लिए भी आने लगी है। यूजीसी भी उसको काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करवा रहा है, आईआईटीज भी काफ़ी ग्रोथ करवा रहे हैं। तो आप पीएचडी को भी ऑप्ट कर सकते हो अगर आपका gate स्कोर काफ़ी ज़्यादा अच्छा नहीं है, एवरेज gate स्कोर है, लो gate स्कोर है, तो आप जो रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट है उसमें पीएचडी भी ज्वाइन कर सकते हो। थर्टी सेवन थाउजेंड पर मंथ आपको फर्स्ट टू ईयर के लिए स्टाइपेंड मिलता है। उसके अलावा फोर्टी टू थाउजेंड पर मंथ आपको नेक्स्ट थ्री ईयर जो उसके हैं उसमें स्टाइपेंड मिलता है, जितने ईयर आपकी आपकी पीएचडी चलती है। तो भाई थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास देखोगे। अगर आप फीस देखेंगे गाइस तो एक एक से दो अगर आपका मंथ की जो यहाँ पे स्टाइपेंड रहेगा उसमें पूरी फीस निकल जाएगी, बाकी आप सेविंग भी कर सकते हैं। पीएचडी की फीस अगर आप देखोगे काफ़ी कम लगती है अगर आप रेपुटेड इंस्टीट्यूशन में जाते हैं। इसके अलावा गाइस पीएचडी करते करते आप प्राइम मिनिस्टर रिसर्च फेलोशिप जो स्कीम है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। फाइव ईयर पीएचडी हो या आपकी फोर ईयर पीएचडी हो, तो यहाँ पर आपको सेवेंटी थाउजेंड फर्स्ट टू ईयर में अगर आप देखोगे सेवेंटी थाउजेंड पर मंथ का यहाँ पर आपको फेलोशिप मिलता है। थर्ड ईयर में सेवेंटी फाइव थाउजेंड और लास्ट टू ईयर में एट्टी थाउजेंड। तो गाइज ये अगर आप देखोगे एक पीएसयू की सैलरी के इक्वल आपको यहाँ पर ओनली फेलोशिप पर मंथ मिल जाती है। अगर आप पीएमआरएफ में सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप ट्राई कर सकते हैं कि पीएचडी करते करते पीएमआरएफ में भी आप सिलेक्शन ले लें। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बना रखा है, पीएमआरएफ फेलोशिप आप gate gate Wallah सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। पूरी पूरी डिटेल मैंने बता रखी है। कई बच्चों को ये अपॉर्चुनिटी नहीं पता होती है कि पीएचडी ज्वाइन करते करते पीएमआरएफ ज्वाइन करने पे इतना पर मंथ आपको यहाँ पर फेलोशिप भी मिलने लगता है। इसके अलावा अगर आप फॉरेन में जाकर रिसर्च पेपर पब्लिश करना चाहते हैं, पेटेंट वगैरह के लिए कुछ करना चाहते हैं, प्रोजेक्ट पे कुछ जाना चाहते हैं, सेमिनार कॉन्फ्रेंस में जाना चाहते हैं, तो टू लाख पर ईयर के हिसाब से अगर आप देखोगे आपको कंटिजेंसी ग्रांट भी मिलता है। तो कई बच्चों को ये फायदा नहीं होता है। गाइस मैंने आपको इतने सारे अनटोल्ड सीक्रेट बताए हैं। अब तक आपने जो वीडियो देखा है उसके हिसाब से आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या gate का एग्जाम देना वर्थ है। गाइस आज भी अगर आप देखोगे इंजीनियरिंग करने के बाद एक ऐसा एग्जाम जो मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज आप लोगों के लिए ओपन करता है। अभी मैं कई सारी अपॉर्चुनिटीज आपको बताने वाला हूं और तो ये मल्टीपल अपॉर्चुनिटी एक ही एग्जाम से जो ओपन होती है वो अगर आप देखोगे ओनली gate exam आपको दिखेगा। तो गाइस काफी अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज भी gate से आपके पास आती है। डेफिनेटली gate का एग्जाम जो है वो देना वर्थ है मेरे पर्सपेक्टिव से। एक बार gate का पेपर जो है इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स को हमेशा जरूर देना चाहिए। बाकी आपके क्या पर्सपेक्टिव है वो भी बताइएगा। फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप जा, जाना चाहते हैं, कई बच्चों का एम होता है कि मुझे फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में जाके एमएस करना है, पीएचडी करना है, तो national university of Singapore NUS, Nanyang technological university, technical university of Munich, R A R W T H Akerlan P H D और एम एस प्रोग्राम के लिए आपको ये एडमिट करते हैं gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे। सिंगापुर की यूनिवर्सिटी, जर्मनी की यूनिवर्सिटीज़ आपको एडमिशन का जो इनटेक होता है वो gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे करते हैं। ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी आपके पास अवेलेबल है। अगर आप यहाँ पर देखो गाइस, ये अपॉर्चुनिटी के अलावा कई बच्चों को पता नहीं होता है कि अगर आपने gate क्वालिफाई कर रखा है तो बहुत सारे जो रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो बहुत सारे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे होते हैं, और जब वो प्रोजेक्ट पे काम करते हैं तो गाइस प्रोजेक्ट असिस्टेंट से लेकर जूनियर रिसर्च फेलोशिप से लेकर सीनियर रिसर्च फेलोशिप तक की जो है यहाँ पर अगर आप देखोगे ये रिक्रूटमेंट अपनी निकालते हैं। जैसे reputed organisation I P R, C S I R lab, I I Ts, N I Ts और आई I am के अंदर भी junior research, junior research fellowship निकलती है। इसमें जो एक रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन होता है, आई आई टीज़ होता है, उनका कोलाबोरेशन होकर किसी प्रोजेक्ट पे वर्क चल रहा होता है तो वो लोग junior research fellowship, senior research fellowship की through out the year recruitment निकालते हैं। कई बच्चों को इस फील्ड के बारे में नहीं पता होता है। तो गाइज यहाँ पर अगर आप देखोगे thirty two thousand, thirty seven thousand project पे डिपेंड करता है, इस हिसाब से आपको स्टाइपेंड मिलता है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखोगे सीनियर रिसर्च फेलोशिप में fifty six thousand per month plus allowances और मिलते हैं आपको, तो अलाउंसेज से आप अपना रहने का और बाकी जो एक्सपेंडिचर है वो मेंटेन कर सकते हैं। एक फिक्स अमाउंट भी आपको मिल जाता है, तो ये भी आपके पास एक ऑप्शन होता है। इवन कई सारे जो जूनियर रिसर्च फेलोशिप के जो प्रोग्राम होते हैं उसमें आप फ्यूचर में उसको पीएचडी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। ये ऑप्शंस भी आई आई टीज़ में आपके पास अवेलेबल होते हैं। तो गाइज ऐसे ऐसे बेनिफिट्स हैं और इसमें भी gate क्वालिफाई मांगा जाता है। अगर आप जे आर एफ के लिए अप्लाई करते हैं तो gate क्वालिफाई आपका वहां पर देखा जाएगा। गाइज आप सबको पता है इसके अलावा भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है। इवन जो स्टेट के अंदर जो कई सारी एई की वैकेंसी निकलती है वो भी gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे लेने लग गए हैं। स्टेट के कुछ ऑर्गेनाइजेशन भी जो है वो gate स्कोर कार्ड के बेसिस पे लेते हैं। पी एस पी सी एल आप देख सकते हो, ओ पी एस सी आप देख सकते हो, उड़ीसा गवर्नमेंट की, पंजाब गवर्नमेंट की, हरियाणा गवर्नमेंट की, एम पी गवर्नमेंट की, इन सब पी एस यूज़ के अंदर अगर इन सब स्टेट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जाकर अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो स्टेट ऑर्गेनाइजेशन है ये gate स्कोर कार्ड के बेसिस पर लेते हैं। तो गाइस कई सारी अपॉर्चुनिटीज आपके लिए gate से खुलती है। gate से नॉट ओनली आपको ऐसा लगेगा कि आई आई टी में मास्टर्स कर लूँ या पी एस यू में चला जाऊँ, इसके अलावा भी अगर आपने gate क्वालिफाई किया तो और भी बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं जिनका आप gate स्कोर को क्वालिफाई करके यूटिलाइज कर सकते हो। तो गाइज मेरे अकॉर्डिंग gate का एग्जाम एक बार आपको अपनी लाइफ में जरूर देना चाहिए। बाकी आपका एम क्या है, आप gate स्कोर से क्या ज्वाइन करना चाहते हो बताइएगा। Kuldeep sir underscore P W Telegram channel, Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा। एक स्ट्रॉन्ग स्टूडेंट कम्युनिटी है जिसमें gate के बिहाफ पर कई सारे बच्चे डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में काम भी कर रहे हैं और अभी तैयारी भी कर रहे हैं, तो आप भी उसका पार्ट बन सकते हैं। Kuldeep sir underscore P W Telegram channel, Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ इस वीडियो को और एंड करते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, किसी और रिसर्च कंटेंट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।